DEV CLASSES स्पेशल में सभी छात्रों को हार्दिक स्वागत है। DEV CLASSES स्पेशल के माध्यम से सभी छात्र एनसीईआरटी बेस्ड एजुकेशन को निःशुल्क प्राप्त कर पा रहे हैं और हमारे ऑनलाइन क्लासेस का एक महत्वपूर्ण उद्देश्य यह भी है कि बहुत से बच्चे आज भी ग्रामीण एरिया में निवास करते हैं, जहाँ पर मोबाइल की सुविधा तो है, कम्युनिकेशन की सुविधा तो है, लेकिन उन बच्चों के लिए आने जाने की सुविधा नहीं है कि शहर में आकर वो प्रॉपरली कोचिंग इंस्टीट्यूट या विद्यालय से एजुकेशन ले सकें। कई बच्चे तो एडमिशन तो ले लेते हैं, लेकिन पढ़ने लिखने के लिए नहीं आ पाते। तो हमारे इस क्लास के माध्यम से बच्चे अपने घर बैठ के भी एक अच्छी तैयारी कर सकते हैं। इस समय हमारी जो सीरीज चल रही है वो है आपकी कक्षा दसवीं की अनसोल्ड की, जिसमें से 2019 का ये पांचवा सेट है। किसी कारणवश ये सेट छूट गया था बीच में, क्योंकि 2020 अपलोड हो चुका है, 2019 का पूरा अपलोड हो चुका है। ये सेट छूट गया था, इसको हम दोबारा दे रहे हैं और 2018 भी आपका अपलोड हो चुका है। तो सभी बच्चे सारे अनसोल्डों को ध्यान से देखें, पढ़ें, तैयार करें और आने वाली परीक्षाओं में अच्छे अंक प्राप्त करें। देखिए पहला प्रश्न क्या है इसमें, कहते हैं किसी वस्तु का अवतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब आभासी सीधा तथा वस्तु से बड़ा पाया जाता है। तो वस्तु की स्थिति पूछी गई है। कहता है वस्तु की जो स्थिति होगी वो मुख्य फोकस तथा वक्रता केंद्र के बीच में होगी, वक्रता केंद्र में होगी, वक्रता केंद्र से परे होगी या दर्पण के ध्रुव तथा मुख्य अक्ष के बीच में होगी। तो ध्यान दीजिए कि इस प्रश्न में क्या लिखा है। कहता है कि अवतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब आभासी सीधा तथा वस्तु से बड़ा पाया गया। जब बड़ा पाया गया तो किस स्थिति में होगा, तो जितनी वस्तु नज़दीक जाएगी दर्पण के, उसका प्रतिबिंब आपको उतना बड़ा ही दिखाई देगा। तो देखिए वस्तु कहाँ रखी है, ये रखी है आपके ए बी वस्तु, मतलब ये फोकस तथा ध्रुव के बीच में, तो आप कह सकते हैं कि दर्पण के ध्रुव तथा मुख्य अक्ष के बीच में, दर्पण के ध्रुव तथा मुख्य अक्ष, दर्पण का ध्रुव क्या है, ध्रुव हम इस बिंदु को मानते हैं, और मुख्य अक्ष, मुख्य अक्ष कहे या मुख्य फोकस कहे, हमें तो लगता है ये फोकस है, मुख्य फोकस के बीच में जो होगी रखी वस्तु उसका प्रतिबिंब बड़ा दिखाई देगा। अगला प्रश्न है आपका, कहता है कि एक लेंस से 0.2 मीटर की दूरी पर रखी वस्तु के आभासी प्रतिबिंब का आवर्धन 0.5 है, तो यह लेंस कैसा होगा। तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पर यू का मान आपका 0.5 है, यू का मान कितना है, 0.5 है, सॉरी जीरो दशमलव दो मीटर की दूरी पर रखी वस्तु, ठीक है। तो यहाँ पर यू का मान जीरो दशमलव दो है। कहता है आभासी प्रतिबिंब का आवर्धन, आवर्धन आपका जीरो दशमलव पाँच है, तो आवर्धन को हम लोग एम से लिखते हैं, तो आवर्धन का मान कितना हो गया, जीरो दशमलव पाँच। आवर्धन के सूत्र में हम लोग वी बटे यू या आई बटे ओ को बराबर करते हैं, तो हमने यहाँ पर you we बटे यू को बराबर कर लिया। तो देखिए मीटर से सेंटीमीटर में बदलेंगे तो यहाँ पर बीस सेंटीमीटर हो जाएगा। वी का मान आपका जीरो दशमलव पाँच यू आ गया। आवर्धन के सूत्र से आप सूत्र लगा देंगे एक बटे एफ बराबर दो बटे यू. दो बटे यू कैसे आ गया, क्योंकि यहाँ पर जो यू का मान होगा, यू का मान यहाँ से अगर आप निकालेंगे ये इधर से, तो यहाँ पर आ जाएगा आपका दो बटे यू और यहाँ पर आपका आ जाएगा एक बटे यू, ठीक है। तो यदि आप इसका हल करते हैं तो यहाँ पर आप यू का लेंगे लासा, तो यहाँ पर आ जाएगा दो माइनस एक, तो यहाँ पर आ जाएगा दो में एक गए एक बचा, तो एक बटे यू. तो एफ का मान कितना आ गया, यू आ गया, इसलिए फोकस दूरी भी कितनी हो जाएगी, माइनस बीस सेंटीमीटर। तो देखिए यहाँ पर माइनस बीस सेंटीमीटर कहीं है, माइनस बीस सेंटीमीटर तो नहीं है, लेकिन मीटर में दिया गया है, तो यहाँ पर मीटर में बदलेंगे तो जीरो दशमलव दो मीटर फोकस दूरी का अवतल लेंस होगा। ऋणात्मक है इसलिए हमने अवतल लेंस बोल दिया। अगला प्रश्न है, कहता है स्वस्थ आँख के लिए दूर बिंदु क्या होता है। तो ध्यान दीजिएगा, स्वस्थ आँख के लिए निकट बिंदु 25 सेंटीमीटर होता है और दूर बिंदु कितना होता है, अनंत होता है। तो यहाँ पर दूर बिंदु पूछ रहा है तो यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, अनंत। और कभी अगर दृष्टि विस्तार आ जाए या पूछ ले तो दृष्टि विस्तार में क्या करेंगे आप, निकट बिंदु और दूर बिंदु के बीच की दूरी आपकी दृष्टि विस्तार कहलाती है। अगला प्रश्न देखिए, इसमें कहता है चंद्रमा से देखने पर आकाश कैसा दिखाई देता है। चंद्रमा से देखने पर आकाश कैसा दिखाई देता है, बहुत बार प्रश्न आया है ये आपका, यहाँ से आपका काला होगा। अगला प्रश्न है, कहता है उत्तल दर्पण और उसके फोकस के बीच स्थित वस्तु के बने प्रतिबिंब की स्थिति एवं प्रकृति को किरण आरेख द्वारा बताइए। यहाँ पर सिर्फ किरण आरेख बनाना था, तो यहाँ पर एक दर्पण ले लिया हमने, ये इस तरफ से आपका पेंट किया हुआ है।
इसमें देखिए यहाँ पर वस्तु रखी है कोई, और यहाँ से जब वस्तु की किरण यहाँ आती है, देखिए यहाँ पर आती है, तो ये क्या होती है, टकरा कर वापस चली जाती है। इसको यदि हम पीछे मिलाएंगे तो ये यहाँ पे मिलती है, ठीक है, और एक किरण इसकी यहाँ से सीधी मिलती है यहाँ पर। तो ये दोनों किरणें एक दूसरे को जहाँ काटती हैं, यहाँ से लिखा हुआ है देखिए, किरण आरेख से स्पष्ट है कि उत्तल दर्पण तथा उसके फोकस के बीच, उत्तल दर्पण तथा उसके फोकस, ये दर्पण है और ये फोकस है, के बीच स्थित वस्तु का प्रतिबिंब आभासी सीधे तथा वस्तु से कैसा होता है, छोटा होता है। मतलब यहाँ पर जो प्रतिबिंब बनेगा वो सीधा होगा, आभासी होगा और छोटा होगा तथा दर्पण के पीछे तथा फोकस के बीच तैयार होता है। तो ये आपका आंसर यहाँ से। एक बार चित्र को पुनः देख लीजिए। यहाँ पर एक लाइन एक्स्ट्रा डली है तो इसको आप लोग मत लिखिएगा। ये जो लाइन है इसको नहीं बनाना है आपको, ये गलत हो गई थी। एक बार कहें तो हम चित्र आपको दोबारा बना देते हैं। यहाँ से ये लेंस हो जाएगा और ये आपकी रेखा हो गई। यहाँ पर यदि कोई वस्तु रखी है तो यहाँ से टकराती हुई इसकी किरण ऐसे चली जाती है और इसको हम लोग क्या करते हैं, पीछे मिला देते हैं। और इसी प्रकार यहाँ से एक किरण जाती है तो जहाँ ये काट देगी यहीं पर आपका प्रतिबिंब बन जाएगा। ये प्रतिबिंब कैसा होगा, आभासी होगा, छोटा होगा तथा दर्पण के पीछे होगा। अगला प्रश्न देखते हैं। कहते हैं एक वस्तु का उत्तल लेंस द्वारा किसी पर्दे पर प्रतिबिंब तीन गुना बड़ा बनता है। ध्यान दीजिएगा, जब भी कभी गुना वाला सवाल आ जाए बहुत कंफ्यूजन पैदा करता है। तो जब भी गुना आ जाए, दो गुना, तीन गुना, चार गुना, पाँच गुना, कुछ भी आ जाए, यदि गुना लगाओ तो आप मान ले, मान के चलिए कि वो आपका आवर्धन क्षमता है दे रहा है। तो एम का मान तीन दिया गया है तो वी बटे यू का मान आपका कितना होता है, एम होता है। तो एम का मान हमने तीन रख दिया, तीन बटे एक करेंगे तो वी का मान कितना आ जाएगा, वी का मान आ जाएगा हमारा तीन यू. ठीक है, तो यहाँ पर लिखा है वस्तु तथा पर्दे की स्थितियाँ कैसी हो जाएंगी, अगर v का मान तीन यू है तो u का मान क्या हो जाएगा, v बटे तीन।
दोबारा आवर्धन का सूत्र लगाइए, एम बराबर वी बटे यू. तो वी की जगह तो वी रखेंगे और यू की जगह रखेंगे वी बटे तीन। तो देखिए कितना आ गया, तीन बटे वी, तो वी से वी कट गया, तो आवर्धन का मान कितना आया, तीन। अतः क्या कहता है, अतः स्थितियां बदलने पर भी आवर्धन क्षमता उतनी ही रहेगी। अगर कहते हैं अगर हम स्थितियां बदल देंगे तो आवर्धन पर क्या प्रभाव पड़ेगा, तो स्थितियां बदलने पर भी आवर्धन में हमारा कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। यही पूछ रहा था। कह रहा था एक वस्तु का उत्तल लेंस द्वारा पर्दे पर प्रतिबिंब तीन गुना बड़ा बनता है। यदि वस्तु तथा पर्दे के बीच की स्थितियां मतलब वी की जगह यू और यू की जगह वी ले लिया जाए तो क्या प्रभाव पड़ेगा, तो बता दें हम कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, दोनों कंडीशन में आवर्धन क्षमता उसकी वही रहेगी। अगला प्रश्न है इसमें कहता है एक धारावाही तार किसी चुंबकीय क्षेत्र में गति करता है परंतु तार में प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न नहीं होता है, ऐसा किस दशा में संभव है? तो इसको हम आपको बताते हैं। बहुत सी बहुत सालों में आया है ये प्रश्न, इम्पोर्टेंट भी अलग अलग रूप में। आप इन प्रश्नों को चाहें तो नोट कर सकते हैं। ये प्रश्न है आपके, ये बहुत सारे प्रश्न में आए हैं जी। इसका आंसर देखिए, कहता है एक समान चुंबकीय क्षेत्र में स्थित धारावाही चालक पर बल। तो इसमें आप लिखिएगा, माना एक ऋजु रेखी मतलब सीधी धारावाही चालक की लंबाई कितनी है, एल। ऋजु रेखी चालक कौन सा होता है, ये हो गया आपका, ठीक है। इसमें आई प्रबलता की विद्युत धारा बह रही है तथा यह चुंबकीय क्षेत्र बी में इस तरह का बना लीजिए, ये चुंबकीय क्षेत्र आपको हो गया। चुंबकीय क्षेत्र की दिशा से थीटा थीटा कोण बनाते हुए रखा है, ये कोण कितना हो गया, थीटा हो गया। नीचे देख लेते हैं, ये देखिए एक चालक रखा हुआ है जिसमें ऊपर की तरफ बल लग रहा है इस तरफ, और ये आपका चुंबकीय क्षेत्र है, ये आपका थीटा कोण बनाए हुए है। तो हम इस प्रकार लिख सकते हैं कि चालक पर लगने वाला जो बल होगा एफ बराबर I B L sine theta. यदि यहाँ पर हम समानुपाती का चिन्ह खोलते हैं तो एक नियतांक आ जाता है के बराबर एक, ठीक है। तो यहाँ पर आपका सूत्र बनेगा एफ बराबर B I L sine theta. इसकी अलग अलग स्थितियाँ निकाल लेते हैं। यदि चालक चुंबकीय क्षेत्र के समांतर है तो कोण कितना होगा, शून्य होगा। जब शून्य होगा तो एफ का मान कितना हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। यदि लंबवत होगा तो नब्बे रखेंगे तो यहाँ पर एफ का मान कितना हो जाएगा, आई बी एल हो जाएगा। इसके अलावा यदि हम और भी कोई स्थिति मानते हैं, यदि हमने पैंतालीस अंश मान लिया तो साइन पैंतालीस का मान कितना होगा, एक बटे रूट दो।
यहाँ पर गलत दिया गया है, एक बटे दो दिया गया है, यहाँ पर एक बटे अंडर रूट दो होगा, क्योंकि यहाँ पैंतालीस की जगह यदि हम तीस मानेंगे तब ये एक बटे दो आएगा, तो तीस मान के ही कर लीजिए, ठीक है। ये अलग अलग स्थिति अगर पूछता है तो आपको रखना है, नहीं पूछता है तो आपको नहीं रखना है। आपको सिर्फ बल बताना था तो बल हो जाएगा एफ बराबर B I L sine theta, बाकी कुछ भी आपको नहीं रखना है इसमें, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न में। अगले प्रश्न में देखिए कहता है एक निकट दृष्टि दोष वाला व्यक्ति 20 सेंटीमीटर दूरी पर स्थित वस्तु को पढ़ सकता है। पुस्तक को 25 सेंटीमीटर दूर रखकर पढ़ने में उसे कैसा और कितनी फोकस दूरी का लेंस लगाना होगा। तो 20 सेंटीमीटर दूरी पर रखी वस्तु को, तो जहाँ वस्तु रखी होगी एक दृष्टि दोष वाले में क्या होता है, मैक्सिमम दूरी जो होती है मतलब इससे अधिक नहीं पढ़ सकता है, उसे को हम क्या मानते हैं, वी मानते हैं। पुस्तक को 25 सेंटीमीटर दूर, यदि पुस्तक मतलब एक वस्तु, वस्तु को 25 सेंटीमीटर दूर रखता है तो ये क्या हो जाएगा, यू का मान हो जाएगा। लेंस का सूत्र लगाइए, एक बटे एफ बराबर एक बटे वी माइनस एक बटे यू. यहाँ पर मान रखेंगे आप इनका, वी की जगह माइनस बीस, यू की जगह माइनस पच्चीस, लासा लेंगे तो आपका आएगा एक बटे सौ। इसका मतलब फोकस दूरी कितनी आ गई, सौ सेंटीमीटर, वो भी कैसी, ऋणात्मक, ऋणात्मक आई। तो जब फोकस दूरी ऋणात्मक होगी तो लेंस कैसा हो जाएगा, अवतल होगा। बस यही बताना था इसमें। फोकस दूरी के मान पूछे तो सौ सेंटीमीटर, प्रकृति पूछे तो ये आपका अवतल होगा। अगला प्रश्न इसमें कहता है प्रिज्म का कोण साठ अंश है तथा अल्पतम कोण कितना है, अड़तीस अंश है, तो प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक ज्ञात कीजिए। इसको हम देख लेते हैं। देखिए प्रिज्म कोण कितना था, साठ अंश, अल्पतम विचलन कितना था, अड़तीस डिग्री या अंश। तो आपको प्रश्न में जो भी पूछना था उसमें आप अपवर्तनांक का सूत्र लगाएंगे, sine A plus delta M upon two upon sine A by two. तो यहाँ पे मान रख दीजिए, ऊपर ए का मान कितना रखेंगे आप, ए है आपका प्रिज्म कोण साठ अंश दिया गया है, डेल्टा एम है अल्पतम विचलन, ये आपने अड़तीस रख दिया, तो हल हल किया तो यहाँ पर ऊपर कितना आ गया उनचास, नीचे आ गया तीस, तो एन बराबर साइन उनचास बटे साइन तीस। साइन उनचास का मान दिया गया था जीरो दशमलव पचहत्तर और साइन तीस का आपको पता ही होता है एक बटे दो, इसको हल करेंगे तो एक दशमलव पाँच आएगा। यही हमारा आंसर है।
अगला प्रश्न कहता है, चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान आवेश पर लगने वाले बल किन किन बातों पर निर्भर करते हैं? तो ये क्या दिया गया है सूत्र, इसी से आप बना सकते हैं। किसी चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान आवेश पर लगने वाला बल उसके आवेश, ठीक है, कॉमा आवेशित कण के वेग, कॉमा चुंबकीय क्षेत्र के समानुपाती होता है तथा चुंबकीय क्षेत्र के बीच थीटा कोण पर निर्भर करता है। सूत्र से ही आप लगा सकते हैं, जो चीज़ बराबर में हो उसको समानुपाती दिखा देना, जो चीज़ बटे में हो उसको व्युत्क्रमानुपाती दिखा देना, यही आपका आंसर हो जाएगा। स्वास्थ्य सही ना होते हुए भी हम आपको लगातार एजुकेशन दे रहे हैं। हमारी तरफ से कोई भी क्लासें मिस नहीं हो रही हैं। फीवर है, तबीयत अधिक ख़राब है, लेकिन इसके बावजूद भी हमारी तरफ से आपकी क्लासें बंद नहीं हैं। तो हम भी चाहते हैं कि हमारे बच्चे हमारा सपोर्ट करें। जितने भी बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं, जो बच्चे नए हो वो चैनल को सब्सक्राइब करें और मैक्सिमम दोस्तों को शेयर करें। और जो बच्चे पुराने हैं, जो लगातार स्टडी कर रहे हैं हमारे चैनल के माध्यम से, वो सभी बच्चे इस वीडियो को पूरा देखें और इसके बाद में आपको जो भी बेहतर पॉइंट लगा हो एक बार आप कमेंट में ज़रूर बताएँ। आप लोगों के सहयोग से ही हमारा ऑनलाइन स्टडी का सपना पूरा हो सकता है। हमारा सपना है कि इस उत्तर प्रदेश के और अन्य एनसीईआरटी बोर्ड के जितने भी बच्चे हैं वो ऑनलाइन एजुकेशन अपने घर में ही प्राप्त कर सकें। ऑफलाइन की बात आपकी अलग होती है, जब सामने सामने बच्चे होते हैं उसको तो कोई नहीं पा सकता है, लेकिन समस्याएँ जब विपरीत हों तो हम लोगों को सभी समस्याओं को एक साइड रखते हुए कुछ ना कुछ विकल्प निकालना होता है कि हमारी शिक्षा बाधित ना हो। इसलिए हम लोग लगातार एजुकेशन दे रहे हैं और आप लोग भी लगातार सपोर्ट कर रहे हैं। ठीक है, तो जितने भी नए बच्चे हों सब्सक्राइब कर दें, पुराने बच्चे हों लाइक ज़रूर करें, पसंद ना आए तो अनलाइक भी करते जाएं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपका फीडबैक हमारे लिए अत्यंत आवश्यक है। देखिए आगे क्या है, किस कहता है किसी परिपथ में 20, 24, 30 ओम के तीन जो तार हैं, ये तीन तार हैं आपके प्रतिरोध वाले आइस, ठीक है, ये श्रेणी क्रम में रखे हैं और समांतर क्रम में रखे हैं, दो क्रम में रखे गए हैं। तो कहते हैं प्रत्येक क्रम में इनका तुल्य प्रतिरोध क्या होगा। तो आपको पता होगा श्रेणी क्रम में क्या होता है। श्रेणी क्रम में पहले प्रतिरोध का दूसरा सिरा दूसरे प्रतिरोध के पहले सिरे के साथ जुड़ा होता है। इसी प्रकार दूसरे से प्रतिरोध का दूसरा सिरा तीसरे प्रतिरोध के पहले सिरे के साथ जुड़ा होता है। या फिर आप ये कह सकते हैं प्रत्येक प्रतिरोध एक दूसरे से एक सीधी क्रम में जुड़े होते हैं। ऐसी श्रृंखला श्रेणी क्रम कहलाती है। श्रेणी क्रम में तुल्य प्रतिरोध होता है आर बराबर R one plus R two plus R three dash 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 R N, मतलब जितने भी प्रतिरोध है आप उन सबको रख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए श्रेणी क्रम में हम रखेंगे तो तीनों प्रतिरोध को जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा, चौहत्तर ओम। समांतर क्रम में क्या होता है? समांतर क्रम में सभी प्रतिरोधों का पहला सिरा एक बिंदु से तथा दूसरा सिरा किसी दूसरे बिंदु से जुड़ा होता है। ऐसे क्रम में तुल्य प्रतिरोध निकालने के लिए एक बटे आर इक्वल टू एक बटे आर वन प्लस एक बटे are two plus एक बटे आर थ्री. देखिए कैसे होंगे ये जुड़े इस तरह के, मान के चलिए इसमें कोई प्रतिरोध लगा है, ठीक है, इन सब का पहला सिरा और इन सब का दूसरा सिरा अलग अलग बिंदु से जुड़े हैं। ये बिंदु ए है और ये बिंदु क्या है, बी है। तो ऐसा क्रम आपका क्या कहलाएगा, समांतर क्रम कहलाता है। समांतर क्रम में हम लोग इस सूत्र का प्रयोग करेंगे और यहाँ पर मान रखेंगे इसका, तो हमारा आ जाएगा बीस, एक सौ बीस हमारा लासा हो गया है, तो यहाँ पर आएगा बीस छक्का एक सौ बीस, छः आ जाएगा, फिर पाँच, फिर चार, इनको हम जोड़ेंगे घटाएंगे और भाग देंगे तो हमारा आएगा आठ उत्तर आता है। तो देखिए दूसरे प्रश्न का भी आंसर आ गया इसमें आठ ओम। महोबा जिले के सभी बच्चों के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है कि जो भी बच्चे आने वाले एग्ज़ाम में 90 प्लस स्कोर करते हैं हमारे DEV CLASSES स्पेशल के माध्यम से जुड़कर, उनको एक विशेष गिफ्ट दिया जाता है, हमेशा दिया गया है और आगे भी दिया जाएगा। तो जो भी छात्र हमारे इस चैनल के माध्यम से जुड़कर एक बेहतर रिजल्ट बनाएंगे उसको आने वाले समय में एक अच्छे गिफ्ट की आशा कर सकते हैं। तो सभी बच्चे स्टडी को ध्यान से करें और पूरी तरह से करें। देखिए चौथा प्रश्न है इसमें कहता है कि किसी परिपथ में पाँच ओम की, सॉरी, पाँच एम्पियर की धारा आठ सेकंड तक प्रवाहित हो, की जाती है। इस समय अंतराल में परिपथ से कुल कितने इलेक्ट्रॉन गुजरते हैं? यदि परिपथ का प्रतिरोध बीस ओम हो तो उत्पन्न ऊष्मा की गणना करो। यदि इलेक्ट्रॉन का आवेश एक दशमलव छः गुणा दस के माइनस उन्नीस कूलाम हो, तो इसमें क्या क्या दिया गया है? इसमें आपका दिया गया धारा पाँच एम्पियर, और आई का सूत्र क्या होता है? आई बराबर क्यू बटे टी। तो क्यू बटे टी का मान भी हम पाँच एम्पियर मान सकते हैं। यहाँ से हम क्यू का मान निकालेंगे तो क्यू बराबर हो जाएगा पाँच एम्पियर गुणे टी, और टी का मान आपका दिया गया है आठ सेकेंड। तो इस प्रकार आवेश कितना निकल आया? आवेश निकल आया चालीस कूलाम। एक सूत्र होता है आपका क्यू बराबर एन इंटू ई, जहाँ पर क्यू क्या होता है? चालक का आवेश, तथा ई क्या होती है? इलेक्ट्रॉन का आवेश। एन क्या होता है? इलेक्ट्रॉनों की संख्या। यहाँ से हम एन का मान निकालेंगे तो एन का मान निकल आएगा क्यू बटे ई से। क्यू का मान चालीस आया, ई का मान आपने एक दशमलव छः गुणे दस के माइनस उन्नीस रखा तो आपका एन का मान आ गया दो दशमलव पाँच गुणे दस की घात बीस। तो यहाँ लिखा है यदि प्रतिरोध का मान बीस ओम हो तो उत्पन्न ऊष्मा, ऊष्मा का मान आपको मालूम है, सूत्र क्या होता है? ये सूत्र होता है I square into R T, H बराबर I square into R into T, ये मान होता है आपका ऊष्मा का। यहाँ पर देखो हमें मालूम क्या क्या, आई का मान मालूम है पाँच है, आर का मान मालूम है हमें कितना है बीस है, और टी का मान कितना है आठ है। इन सभी का हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा आ जाता है चार हज़ार जूल। तो चार हज़ार जूल को यदि किलो जूल में बदलना है तो दस की घात तीन का भाग दे देंगे तो ये किलो जूल में बदल जाएगा। तो एच बराबर चार किलो जूल आपका आंसर आ गया। उम्मीद करते हैं प्रश्न आपको बहुत पूरी तरह समझ में आ गया होगा। सात नंबर का है लेकिन बहुत ही छोटा है, तो सभी लोग बढ़िया तैयार करो। देखते हैं अगला प्रश्न आपका, कहता है डायनामो क्या है, दिष्ट धारा तथा डायनामो की रचना एवं कार्यविधि का वर्णन करो। ये प्रश्न इतना महत्वपूर्ण है, लगभग हर सेट में पूछा जाता है। डायनामो, विद्युत मोटर, दिष्ट धारा जनित्र, प्रत्यावर्ती धारा जनित्र, ये तीन चार प्रश्न ऐसे हैं यदि आपने तैयार कर लिए तो सात नंबर तो कोई भी व्यक्ति आपके काट नहीं सकता है। ठीक है, तो इनको भी ध्यान दीजिएगा, बहुत बार हो चुका है लेकिन फिर से देखते हैं हम लोग। ये देखिए ये चित्र है इसका, कहते हैं सबसे पहले डायनामो समझ लेते हैं। एक, यह एक ऐसा जनरेटर या जनित्र होता है जो कंप्यूटेटर के उपयोग से दिष्ट धारा उत्पन्न करता है।
डायनामो को जो पहले विद्युत जनरेटर माना जाता था, जो उद्योग के लिए विद्युत शक्ति उत्पादन में सक्षम थे। आज भी किसी किसी स्थान में डायनामो शब्द का उपयोग जनरेटर के लिए किया जाता है। तो आप ये मान सकते हैं, जिन्हें हम अपनी भाषा में, मूल भाषा में जनरेटर बोलते हैं, वही आपके डायनामो थे। अगला प्रश्न इसी में पूछा गया था, प्रत्यावर्ती धारा और दिष्ट धारा में अंतर क्या है? तो पहला है प्रत्यावर्ती धारा, इसमें परिमाण और दिशा आवर्ती रूप से बदलते हैं। देखिए दिष्ट धारा ये होता है, ये है, इसमें क्या होता है, परिमाण और दिशा, मतलब हर क्षण इसकी दिशा बदलती है, हर क्षण इसका परिमाण बदलता है। लेकिन दिष्ट धारा कैसी होती है, ऐसी होती है। तो इसमें ना दिशा बदलती है ना परिमाण बदलता है। दूसरा है, इस धारा को मापने वाले उपकरण धारा के ऊष्मीय प्रभाव पर आधारित होते हैं, लेकिन इसको मापने वाले उपकरण चुंबकीय प्रभाव पर आधारित होते हैं। अगला है, विद्युत चुंबक बनाने या विद्युत लोपन, लेपन में इस धारा का उपयोग नहीं किया जाता है, लेकिन विद्युत चुंबक बनाने या विद्युत लेपन में इस धारा का प्रयोग किया जाता है। इस धारा में ट्रांसफार्मर का उपयोग किया जाता है और इस धारा में ट्रांसफार्मर का उपयोग नहीं किया जाता है। यह धारा दृश्य धारा से अधिक खतरनाक होती है, यह धारा प्रत्यावर्ती धारा से कम खतरनाक होती है। आप ध्यान दिए होंगे, बैटरी की यदि दोनों पॉइंटों को आप पकड़ लेते हैं तो भी आपको करंट नहीं लगता है, लेकिन बिजली के तारों को यदि आप पकड़ लेंगे तो आपको बहुत भयंकर करंट लगेगा। हो सकता है कोई एक्सीडेंट भी आपके साथ हो सकता है। इस प्रकार मान सकते हैं कि बैटरी से निकलने वाली जो धारा होती है वो एसी की अपेक्षा कम खतरनाक होती है। लास्ट इसमें अंतर है, यह धारा चुंबक, चुंबकीय या रासायनिक प्रभाव पर प्रदर्शित नहीं करती है, केवल उसमें प्रभाव प्रदर्शित करती है। लेकिन यह क्या ऐसी होती है, यह धारा रासायनिक, चुंबकीय रासायनिक और उससे तीनों प्रभाव प्रदर्शित करती है। इसमें से पूरे अंतर नहीं लिखने होते हैं आपको, इसमें छः दिए गए हैं, आपको कोई भी दो या तीन लिख देना है बस, पर्याप्त है, क्योंकि इस प्रश्न में इससे ज़्यादा लिखने के लिए नहीं होगा। अब देख लीजिए इसका डायनामो का सिद्धांत क्या है। कहता है जब किसी बंद कुंडली को किसी शक्तिशाली चुंबकीय क्षेत्र में, जब किसी बंद कुंडली को किसी शक्तिशाली चुंबकीय क्षेत्र में तेजी से घुमाया जाता है तो उसमें गुजरने वाले चुंबकीय फ्लक्स में लगातार परिवर्तन होता रहता है, जिसके कारण कुंडली में विद्युत धारा प्रेरित हो जाती है। कुंडली को घुमाने में किया गया कार्य कुंडली में विद्युत धारा के रूप में परिवर्तित हो जाता है। यह इसका सिद्धांत है। संरचना देख लीजिए, चित्र बहुत बार बना है, फिर से देख लीजिए।
इसमें देखिए ये चुंबक है आपके, ये आपका विभक्त वलय है, सॉरी ये आपकी आर्मेचर है, आर्मेचर, ठीक है। विभक्त वलय आपके ये नीचे दिए गए हैं। इसके देखिए पार्ट क्या है, भाग कौन कौन से होते हैं। पहला क्षेत्र चुंबक, ये एक शक्तिशाली विद्युत चुंबक होता है जिसमें दृश्य धारा प्रवाहित होती है, ये आपका इतना लिखना है इसमें। दूसरा आपका आर्मेचर है, यह कच्चे लोहे के आयताकार फ्रेम के तांबे के पृथक्कार तर पृथक्कृत तार को लपेटकर कुंडली ए बी सी डी बनाई जाती है। मतलब ये कच्चे लोहे के आयताकार फ्रेम से बनी कुंडली होती है जिसमें तार लिपटे होते हैं, ठीक है। विभक्त वलय, यह धातु का एक वलय होता है जिसमें दो भागों पी व क्यू में विभाजित होकर आर्मेचर की धुरी से जोड़ दिया जाता है। बस इतना इतना लिखना है आपको, ज़्यादा नहीं लिखना है इसमें। बुश, ग्रेफाइट के दो बुश, कार्बन भी बोल सकते हैं आप, ग्रेफाइट के दो बुश एम व एन विभक्त वलय को स्पर्श किए रहते हैं और बाह्य परिपथ से धारा संचित करते हैं। बस पर्याप्त इतना आपका। कार्यविधि है आपकी, है तो बहुत बड़ी लेकिन छोटा सा हम लोग करेंगे। यहाँ से लिखेंगे, जब कुंडली को क्षेत्र चुंबक के बीच सभी दक्षिणावर्त दिशा में घुमाया जाता है तो फ्लक्स परिवर्तन की दर में वृद्धि होती है। कुंडली का तल क्षेत्र के समांतर होने पर उसमें से जाने वाला फ्लक्स अधिकतम दर से बदलता है। कुंडली के 90 अंश से अधिक घूमने पर उसका तल पुनः क्षेत्र की दिशा के समांतर हो जाता है तथा फ्लक्स परिवर्तन दर शून्य हो जाती है। दर कितनी हो जाती है? शून्य हो जाती है। इसके फलस्वरूप प्रेरित विद्युत वाहक बल भी कैसा होता है? शून्य हो जाता है। आगे लिख लीजिएगा, कुंडली के 180 से अधिक घूमने पर उसका तल चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में समांतर हो जाता है और कुंडली की फ्लक्स परिवर्तन की दर अधिकतम हो जाती है। परिणाम स्वरूप प्रेरित विद्युत वाहक बल कैसा हो जाता है? अधिकतम हो जाता है। कुंडली के 270 में घूमने पर पुनः स्थिति प्राप्त होती है। ठीक है, इसमें चार स्थितियाँ बताई गई हैं, शून्य पे, नब्बे पे, शून्य पे नहीं बताई गई है आपकी, नब्बे पे, एक सौ अस्सी पे, दो सौ सत्तर पे और समांतर पे बताई गई है। तो समांतर को ही हम लोग शून्य पढ़ते हैं। कुंडली के प्रत्येक घूर्णन में एक क्रिया दोहराई जाती है। आप ये लिख सकते हैं शुरुआत से। देखिए शुरुआत में क्या कहा इसने, कुंडली का क्षेत्र समांतर है, समांतर का मतलब शून्य है कोण, फिर इसके बाद में नब्बे है, और फिर इसके बाद में एक सौ अस्सी है, फिर इसके बाद में दो सौ सत्तर है। ठीक है, तो आप इसमें लिख सकते हैं कि चार स्थितियों में लगातार कुंडली में प्रत्येक घूर्णन पर हमें दृष्टि धारा प्राप्त होती है। इतना आप देख लीजिएगा, पिछले वालों में भी हमने कुछ अलग तरीकों से बताया है, उनको भी देख लीजिएगा। और एक प्रश्न और था, ये छूट गया था किसी कारणवश, ध्यान नहीं दे पाए थे पिछले सेट में। ये आपका सेट तीसरा है 2019 का, 2019 का तीसरा सेट है जिसका ये प्रश्न छूट गया था। तो सभी बच्चे जिन, जिन्होंने सेट हल किए होंगे उनको मालूम है। तो इस प्रश्न को आप कर लीजिए, मोस्ट इम्पोर्टेंट है, आपका पूछा भी जा सकता है। कहता है यदि लंबाई एल तथा ए अनुप्रस्थ परिच्छेद के तार का प्रतिरोध कितना है, चार ओम है, तो इसी पदार्थ के किसी अन्य तार का प्रतिरोध क्या होगा जिसकी लंबाई एल बाई टू है तथा अनुप्रस्थ परिच्छेद का क्षेत्रफल टू ए है। तो देखिए एल वन एल दी गई है, ए वन को हमने ए मान लिया है, आर वन को आर मान लिया है। दूसरे तार के लिए क्या होगा, एल टू को एल बाई टू मतलब आधा कर दिया गया, तो कहता है क्षेत्रफल डबल हो जाता है, तो ए टू हमारा कितना हो जाएगा, टू ए हो जाएगा। Are to का मान हमें निकालना है, तो आपको पता है आर का सूत्र होता है rho into L upon A. चूँकि आपको मालूम है कि दोनों तार एक ही धातु के हैं, या फिर आप कह सकते हो एक ही पदार्थ के दो तार हैं, या फिर आपको इसमें यह भी बताया गया है कि एक तार को ही लंबाई डबल की जाती है, उसी तार की लंबाई डबल कर दी जाती है, तो तार का पदार्थ तो वही रहेगा। इस कंडीशन में दोनों की प्रतिरोधकता मतलब रो का मान समान होगा। तो यहाँ पर देखिए R one upon R two, समीकरण एक में समी, समीकरण एक में दो का या फिर दो में एक का भाग दे दीजिए, तो R two upon R one बराबर देखिए रो अपॉन रो है, तो रो से रो कैंसिल हो जाएगा इस लाइन में, एल टू बटे ए टू बटे एल वन बटे ए वन। तो are to बटे आर वन का मान निकालिए तो हो जाएगा आपका एल टू बटे एल वन गुणे ए वन बटे ए टू। सभी का मान रख दीजिए आप इसमें, मान रखेंगे तो हो जाएगा एल बाई टू बटे एल गुणे ए बटे टू ए। एल से एल कट गया, ए से ए कट गया, तो हमारा क्या बचता है, हमारा बचेगा are to बटे आर बराबर यहाँ कितना बचेगा हमारा एक बटे चार।
यहाँ पे चार नहीं है, यहाँ पर आर है, तो हम इस पे लिख सकते हैं आर बराबर are to बराबर are to बराबर आर बटे चार, ये आपका आंसर आएगा। Are to का मान कितना हो जाएगा, पिछले प्रतिरोध का एक चौथाई। ठीक है, तो यहाँ पे प्रश्न पूछता है तो आप लिख सकते हैं कि पिछले प्रतिरोध का एक चौथाई मान आपका are to में बदल जाएगा। मतलब यदि आर वन आपका आठ है तो are to आपका दो हो जाएगा। यदि आर are to का मान आपने जितना भी माना है उसका एक बटे चार हो जाएगा आपका are to का, सॉरी आर वन जितना भी होगा उसका एक बटे चार हो जाएगा are to का मान। उम्मीद करते हैं प्रश्न आपको समझ में आ गया होगा। मिलते हैं आपसे एक नए सेट के साथ में अगले सन में। 2017 की सीरीज जब चालू होनी है तो सभी बच्चे 2019, 2020, 2018 को पूरी तरह कंप्लीट कर लें ताकि 2017 को करते समय कोई दिक्कत ना हो। सभी बच्चों को यदि हमारे द्वारा दिया गया हर वीडियो आपको सुविधाजनक और सहयोग से भरा लगता है तो आप लोग एक प्यारा सा कमेंट अपना ज़रूर भेजें और मैक्सिमम दोस्तों को, मैक्सिमम छात्रों को हमारे साथ जोड़ने का प्रयास करें। धन्यवाद।